तो अब तक मैंने आपको क्या पढ़ाया? फोटोसिंथेसिस के बारे में मैंने आपको इंट्रोडक्शन समझाया। फोटोसिंथेसिस बेसिकली है क्या, उसका क्या सिग्निफिकेंस है फोटोसिंथेसिस का लिविंग वर्ल्ड में, मैंने आपको ये समझाया। फिर मैंने आपको समझाया कि फोटोसिंथेसिस को प्रूफ करने के लिए उसमें कई सारी चीजें, बातों को आ, सामने लाने के लिए कई सारे एक्सपेरिमेंट्स हुए। चार एक्सपेरिमेंट तो इसी बात को रिलेटेड हुए कि फोटोसिंथेटिक में क्या क्या, फोटोसिंथेसिस में क्या क्या फोटोसिंथेटिक रिक्वायरमेंट्स हैं। Variegated leaf experiment, half leaf experiment, variegated half leaf experiment and Mohr's experiment. चारों अलग अलग बातें बात प्रूफ करता है, ठीक है। फिर इसके बाद एक साइंटिस्ट आके बोलते हैं वॉनसेक कि 1854 में कि ग्लूकोज जो बनता है वो स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है प्लांट के अंदर, क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में। इसके बाद अलग अलग एक्सपेरिमेंट, अर्ली एक्सपेरिमेंट में और भी कई सारी बातें करने आए थे, अगर आपको याद हो। बेलजार एक्सपेरिमेंट, उसके बाद इसका जॉन इंजन हाउस का एक्सपेरिमेंट जो बेलजार को ही दोहराया, याद हो अगर आपको। फिर उन्होंने ये भी प्रूफ किया कि केवल ग्रीन पार्ट से O2 release होती है। तमाम बातें करने के बाद कई सारे एक्सपेरिमेंट, वान नील का एक्सपेरिमेंट, वान नील के चेले चटिए जो है रोबिन हसीद कामिन का एक्सपेरिमेंट, ये सब क्वेश्चन बनता है और ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस सारे बातों के बाद अब तो वैसे हमें पढ़ना चाहिए क्या कि mechanism of photosynthesis, but mechanism of photosynthesis पढ़ने से पहले हमें पढ़ना चाहिए Photosynthetic Apparatus. फोटोसिंथेसिस होता कहाँ है? अगर आपको कल याद हो, मैंने पढ़ाया था कि photosynthetic requirements, photosynthetic requirements and photosynthetic apparatus are different things. Hotel खुल गया, होटल चलने के लिए क्या चाहिए, that are requirements. Hotel क्या है इसको समझना, वो तो आप प्लेस को समझ रहे हो, लोकेशंस को समझ रहे हो। मीन्स आप होटल में क्या चाहिए, मिर्ची चाहिए, टमाटर चाहिए, ये आप पढ़ चुके हो। मतलब फोटोसिंथेसिस के लिए CO2 चाहिए, वाटर चाहिए, क्लोरोफिल चाहिए, क्लोरोफिल बचा था वो आज पढ़ा दूंगा, ठीक है। क्लोरोफिल चाहिए, पिगमेंट, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट एक तरीके से बोलो, वो चाहिए, सनलाइट चाहिए, आप पढ़ चुके हो। आज आप समझने वाले हो फोटोसिंथेसिस चलता कहाँ है, photosynthetic apparatus. So today's our topic is photosynthetic apparatus, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं Photosynthetic Apparatus तो दो बातें हैं, एक है प्रोकैरियोट्स के अंदर और एक है यूकैरियोट्स के अंदर। क्योंकि आपको पता होगा फोटोसिंथेसिस की जो मैकेनिज्म है यूकैरियोट्स प्रोकैरियोट्स में थोड़ी सी डिफरेंट है, और डिफरेंट होगी भी सही, क्योंकि दोनों के अंदर Photosynthetic Apparatus भी अलग अलग है और रिक्वायरमेंट्स भी स्लाइटली डिफर करता है। मगर आपके सिलेबस में आपको फोटोसिंथेटिक मैकेनिज्म जो पढ़ाए गए हैं वो यूकैरियोट्स के पढ़ाए गए हैं, हायर प्लांट्स के पढ़ाए गए हैं, ग्रीन प्लांट्स के पढ़ाए गए हैं।
आपको प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म का नहीं पढ़ाया गया है। तो कह रहे हैं फिर प्रोकैरियोट्स का Photosynthetic Apparatus क्यों बता रहे हो, ये पता होना चाहिए, ये पूछा जाता है एग्जाम में। मैं आपको बता देना चाहता हूँ प्रोकैरियोट्स के अंदर भी फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेटिक जो, अ, Apparatus है वो दो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग है। मैंने आपको बताया था, याद करो स्टार्टिंग में जो फोटोसिंथेसिस स्टार्ट हुआ वो नॉर्मल बैक्टीरिया ने स्टार्ट किया फोटोसिंथेसिस, मगर वो ऑक्सीजेनिक नहीं था, याद आ रहा है, ऑक्सीजन इवॉल्व नहीं होता था उसमें। तो आप बोलो नॉर्मल बैक्टीरिया, अ, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जिसको कहते हैं, ठीक है, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया कह रहे हैं। फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में ब्लू ग्रीन एल्गी नहीं आएगा, नहीं आएगा, साइनोबैक्टीरिया इसमें नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि उनके अंदर Photosynthetic Apparatus भी अलग है और मैकेनिज्म भी अलग है। तो मैं ब्लू ग्रीन एल्गी को तो बिल्कुल अलग ही रखता हूं, उसी का नाम है साइनोबैक्टीरिया, ठीक है। तो अब मैं आपको बता रहा हूं फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जो नॉर्मल बैक्टीरिया जिसके अंदर फोटोसिंथेसिस होता है उसके अंदर फोटोसिंथेटिक Apparatus होता है क्रोमेटोफोर। बोलो जल्दी से सब लोग मन में, क्या बोला मैंने? क्रोमेटोफोर, किसके अंदर? Photosynthetic bacteria except blue green algae. Blue green algae के अंदर जो Photosynthetic Apparatus होता है वो होता है फोटोसिंथेटिक लैमिली। क्या होता है? लेमिला, लैमिली प्लूरल है, फोटोसिंथेटिक लेमिला। इन दोनों को भी मैं डायग्राम से दिखाऊंगा। अगर मैं यूकैरियोट्स के अंदर बात करूं कि यूकैरियोटिक और फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म के अंदर Photosynthetic Apparatus क्या होता है, तो उसका Apparatus होता है क्लोरोप्लास्ट। क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट। अब मैं तीनों का डायग्राम ले लेता हूं, एक बार पहले क्रोमेटोफोर को ले लेता हूं, ठीक है। जिस दिन मैं आपको बैक्टीरिया पढ़ाऊंगा, ट्रू बैक्टीरिया जिसको बोलते हैं you bacteria, तो उस मान लो बैक्टीरिया का सेल है, ये क्या है? सेल है, ठीक है। बाहर सेल वॉल होगा, पेप्टाइडोग्लाइकन का बना होगा, सब आपको पता है। उसके बाद ये क्या है? साइटोप्लाज्म है, ये क्या पूरा साइटोप्लाज्म है। अब पता होता क्या है, इसकी साइटोप्लाज्म में, इसकी साइटोप्लाज्म में इस तरीके से, ये देखो, इस तरीके से फोटोसिंथेटिक मेम्ब्रेन क्या करते हैं, ग्रुप बना के पैक हो जाते हैं, वेसाइकल्स लाइक स्ट्रक्चर में पैक हो जाते हैं, इसी को बोलते हैं क्रोमेटोफोर। अरे क्रोमेटोफोर में क्या है, सब क्या है? फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है। और मैं आपको बता देता हूँ बैक्टीरिया का पिगमेंट अलग होता है, और होगा भी क्यों नहीं, वो तो अलग, वो तो अलग लाइट का एब्जॉर्प्शन करके फोटोसिंथेसिस चला रहे हैं ना। क्या वो विजिबल लाइट कर रहे हैं ना? क्या वो इंफ्रारेड कर रहे हैं? क्या वो इंफ्रारेड कर रहे हैं या अल्ट्रावायलेट कर रहे हैं? कौन बताएगा? फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया इंफ्रारेड।
इंफ्रारेड।
तो वो विजिबल रे तो कर ही नहीं रहे, जब वो विजिबल रे नहीं कर रहे तो उनका पिगमेंट भी अलग होगा। अब कौन सा पिगमेंट होगा, थोड़ा बहुत चर्चा तो अभी भी करेंगे, बाकी जब बैक्टीरिया पढ़ेंगे तो तब भी करेंगे। बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस करते हैं, ये सृष्टि का सवाल था, करते हैं, आप पढ़ रहे हो ना, करते हैं, बता रहा हूँ करते हैं। उनका मैकेनिज्म अलग है, उनका रिक्वायरमेंट भी अलग है और लोकेशन भी अलग है, ठीक है। अब भाई आ, आ, ये पूरा, हाँ
सर
अगर बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस करता है तो इसका मतलब वो ऑटोट्रॉफ है।
हम्म ऑटोट्रॉफ है, ठीक है, बैक्टीरिया ऑटोट्रॉफ है। डिपेंड करता है कि वो जो आ, कौन सा ऑटोट्रॉफ है, फोटोऑटोट्रॉफ है कीमोऑटोट्रॉफ। सारे बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं, जो करते हैं वो फोटोऑटोट्रॉफ है और जो नहीं करते हैं वो कीमोऑटोट्रॉफ है। चिंता ना करो, ये सारी बात मैं पढ़ाऊंगा बैक्टीरिया में, चिंता ना करो, ठीक है। अब सवाल है कि सर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट तो क्रोमेटोफोर के अंदर है, तो सनलाइट आया, सनलाइट को ऑब्जर्व किया इस क्रोमेटोफोर ने, तो सर एक बात पता चला कि लाइट रिएक्शन चला कहाँ, बोलो कहाँ, बोलो कहाँ, लाइट रिएक्शन कहाँ चला, क्रोमेटोफोर के अंदर। तो लाइट रिएक्शन में वही बना होगा NADPH2 and वो एटीपी वगैरह, एसिमिलेटरी पावर बोलो ना डायरेक्ट। Then वो एसिमिलेटरी पावर आ गया साइटोप्लाज्म में और डार्क रिएक्शन चला साइटोप्लाज्म में। बोलो समझ में आया? तो फोटोसिंथेसिस बैक्टीरिया करते हैं, बैक्टीरिया में लाइट रिएक्शन क्रोमेटोफोर में चलता है और डार्क रिएक्शन साइटोप्लाज्म में चलता है। अब बात करते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी की। ब्लू ग्रीन एल्गी जिसको साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं, उसके अंदर क्रोमेटोफोर तो होता है, लेकिन उसके जैसे सेल का मेम्ब्रेन है <clears throat> blue green algae का, क्रोमेटोफोर है, ये साइटोप्लाज्म है, क्रोमेटोफोर है, लेकिन क्रोमेटोफोर साइटोप्लाज्म में स्प्रेडेड नहीं है। एक्चुअली ब्लू ग्रीन एल्गी की सेल मेम्ब्रेन अंदर की तरह, अंदर की तरफ इस तरीके से क्या करती है, इनफोल्डिंग कर लेती है, कहीं वेसिकल फॉर्म में इस तरीके से, कहीं ट्यूबुलर फॉर्म में। और इस स्ट्रक्चर को, इसी स्ट्रक्चर को कहते हैं फोटोसिंथेटिक लैमेली। और फोटोसिंथेटिक लैमेली पर अटैच्ड होता है क्रोमेटोफोर। तो बात वही है कि यहाँ पे भी क्रोमेटोफोर है, हाँ पिगमेंट सिस्टम थोड़ा सा अलग है, जाहिर सी बात है, यहाँ वाटर का स्प्लिटिंग हो रहा है, वहां H2S का स्प्लिटिंग हो रहा है। क्वांटा जो होती है लाइट की क्वांटा, उसकी अलग अलग रिक्वायरमेंट है दोनों को स्प्लिट करने की, जाहिर सी बात है। तो लाइट की इंटेंसिटी की रिक्वायरमेंट अलग अलग है, तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी थोड़ा सा डिफर करेगा। तो सनलाइट आया, सनलाइट आया तो क्रोमेटोफोर के पिगमेंट ने उसको ऑब्जर्व करके लाइट रिएक्शन चलाया क्रोमेटोफोर में। लेकिन क्रोमेटोफोर नहीं बोलोगे केवल, यहाँ क्रोमेटोफोर फोटोसिंथेटिक लैमिला से अटैच्ड है, अंडरस्टूड है। केवल फोटोसिंथेटिक लैमिला बोल दोगे तो अंडरस्टूड है कि लैमिला के साथ वो अटैच्ड है। तो लाइट रिएक्शन तो कहाँ चल गया, वही लैमिला पर, फिर डार्क रिएक्शन चल जाएगा साइटोप्लाज्म में इधर। तो ये हुआ प्रोकैरियोट्स के अंदर। डायरेक्ट सवाल आता है कि प्रोकैरियोट के अंदर फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया का फोटोसिंथेसिस कहाँ चलता है, क्रोमेटोफोर। स्पेशली पूछ ले लाइट और डार्क रिएक्शन, तो लाइट रिएक्शन क्रोमेटोफोर के अंदर और डार्क रिएक्शन साइटोप्लाज्म, ठीक। और ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर जो है फोटोसिंथेटिक लैमिला पर चलेगा लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन चलेगा इधर। इसका स्क्रीनशॉट ले लेना क्योंकि इतना क्लैरिटी के साथ नोट्स में नहीं है लाइट और डार्क रिएक्शन। नॉर्मली क्रोमेटोफोर लिख दिया, इधर फोटोसिंथेटिक लैमिला लिख दिया है। Then अब आते हैं कहाँ, यूकैरियोट्स। और आज ही बताया गया आपको क्लोरोप्लास्ट।
और I think मुझे अब कुछ बताने की जरूरत नहीं, इसलिए लिंक भेजा गया था ग्रुप में। आपको जब मैं सेल पढ़ाया था क्लोरोप्लास्ट में काफी डिटेल में पढ़ा दिया था। मैं बस सिंपली बता देता हूँ कि आपको पता है कि ये यूकैरियोटिक सेल है। सेल के अंदर ये जो फोटोसिंथेसिस करते हैं जनरली क्लोरोप्लास्ट किसके पास होता है? ग्रीन प्लांट्स के लीफ के मीजोफिल सेल के पास होता है। तो मीजोफिल सेल है और मीजोफिल सेल के अंदर होता है क्लोरोप्लास्ट, और ये है क्लोरोप्लास्ट। कैसा स्ट्रक्चर होता है सब आपको पढ़ाया गया वहां पे। सर्कुलर है, मोस्ट ऑफ the case में सर्कुलर ही होता है, ठीक है, ऐसा। अब ये chloroplast double membrane bound organelle है, ये सब आपको आज बताया गया है, लिंक इसलिए भेजा गया था। फिर उसके अंदर जो इनर, इनर क्लोरोप्लास्ट मेम्ब्रेन है वो टूट टूट के कई सारे थाइलेकॉइड बनाता है, और कई सारे थाइलेकॉइड मिलकर ग्रेना बनाता है, और कई सारे ग्रेनम, ग्रेनम बनाता है, ग्रेनम, और कई सारे ग्रेनम को एक साथ मिलाकर ग्रेना बोलते हैं। और ग्रेना ग्रेना को जोड़ने वाले भी थाइलेकॉइड होते हैं, जिसको बोलते हैं स्ट्रोमा लेमिली या इंटरग्रेनम थाइलेकॉइड। ये सब दिन में बताया गया। अब मैं आपको बता रहा हूं कि यहाँ पर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कहाँ होते हैं। यहाँ होते हैं फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन है ना, ये थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन पे होते हैं फोटोसिंथेटिक पिगमेंट। इसको आज डिटेल में बताऊंगा मैं। उस पे होते हैं फोटोसिंथेटिक पिगमेंट। अब क्या होता है, जब लाइट आता है तो लाइट इस फोटोसिंथेटिक पिगमेंट ने लाइट को एब्जॉर्ब किया, और एब्जॉर्ब करके जो ये लेमिला है, ये कौन है, थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन है, उसके अंदर जो ल्यूमेन है, ल्यूमेन में चला लाइट रिएक्शन, और लाइट रिएक्शन चल के वहां से रिलीज हुआ क्या, वही एसिमिलेटरी पावर NADPH2 और एटीपी, और वहां पे चला डार्क रिएक्शन, और डार्क रिएक्शन के दौरान इन्वायरमेंट से CO2 को लिया गया और CO2 को लेके CO2 का रिडक्शन करा के कार्बोहाइड्रेट बनाया गया। ना केवल कार्बोहाइड्रेट बल्कि सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड का सिंथेसिस किया ग्रीन प्लांट्स ने अपने स्ट्रोमा में। This is stroma, you know this is stroma, okay. Then stroma में कार्बोहाइड्रेट बन जाने के बाद आपको पता है कि अगर वो कार्बोहाइड्रेट है, ग्लूकोज बनाए तो उसको स्टार्च के फॉर्म में, स्टार्च ग्रेन्यूल्स के फॉर्म में स्टोर कर दिया, और वो अगर अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो उसका भी स्टोरेज अपने अपने फॉर्म में होता है। आप तो कार्बोहाइड्रेट आपको पढ़ाया जाता है। Then उसके बाद जब CO2 का रिडक्शन हुआ, वो तो ऑर्गेनिक कंपाउंड बन गया, तो उस दौरान NADPH2 का क्या हो गया, रिडक्शन, सॉरी ऑक्सीडेशन, तो वो एनएडीपी में कन्वर्ट हो गया। फिर एटीपी का क्या हो गया, डिफॉस्फोराइलेशन, तो वो एडीपी में कन्वर्ट हो गया। और ये चीज लाइट रिएक्शन चलने के लिए जरूरी था, तो फिर से लाइट रिएक्शन का कंटिन्यूटी हो गया। और ये बात तो आपको पहले से ही पता है कि लाइट और डार्क रिएक्शन कब चल सकता है, इसीलिए क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रक्चर को मैंने दिन में वीडियो भेज के कंप्लीट करा लिया। इसके बारे में डिटेल चर्चा हो चुकी है। अब मुझे बताओ लाइट रिएक्शन कहाँ चलेगा यूकैरियोट्स में? थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन के ल्यूमेन में अंदर। और डार्क रिएक्शन कहाँ चलेगा? क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में। साइटोप्लाज्म से कोई चक्कर नहीं है। बोलो, ये तो एपरेटस है, ये तो Photosynthetic Apparatus है। और अब करते हैं थोड़ा सा भेजा खोलने वाला एक दो सवाल, जहरीले सवाल दागे जाए और आपके कंसेप्ट को फिर से सही किया जाए, जो आपको पता हो पहले से, शायद आप गलत समझ के आए हो मंडी मंडी में। पहला सवाल, पहला सवाल, ये जो मैं बताया हूँ पहले वो पूछता हूँ, जो पहले मैं बताया हूँ। हाँ बताओ, फोटोसिंथेसिस रात को चलेगा कि नहीं चलेगा?
नहीं चलेगा सर।
नहीं चलेगा। कारण?
सो एच टू का ऑक्सीडेशन नहीं होगा।
सनलाइट नहीं, सनलाइट नहीं है, मेन कारण तो यही हुआ। का क्यों नहीं होगा? क्योंकि सनलाइट नहीं। डार्क रिएक्शन रात को चलेगा कि नहीं चलेगा?
नहीं चलेगा सर।
लाइट रिएक्शन रात को चलेगा कि नहीं चलेगा?
नहीं चलेगा।
यानी कि रात को कुछ नहीं चलेगा। ठीक है, चलो दिन को आ जाओ। फोटोसिंथेसिस चलेगा कि नहीं चलेगा?
चलेगा।
लाइट रिएक्शन चलेगा कि नहीं चलेगा?
ये भी चलेगा।
डार्क रिएक्शन चलेगा नहीं चलेगा?
ये भी चलेगा।
चलेगा। तो जब तक कुछ नहीं बोले तब तक क्या मानेंगे? कंडीशन is normal. ठीक है,
लैग हो रहा है सर।
लैग हो रहा है, एक सेकंड, हाँ मुझे पता है लैग हो रहा है, यहाँ पे भी दिखा रहा है, एक मिनट रुक जाओ। हाँ तो क्या बोला मैंने कि जब तक कुछ नहीं बोला जाए तब तक आप क्या मानोगे? कंडीशन is normal. But अब क्वेश्चन में लिख दिया गया और कंडीशन दे दिया गया, दिन का समय है, सनलाइट की अच्छी खासी अवेलेबिलिटी है, सनलाइट की कोई कमी नहीं है, ना बरसात का दिन है ना छाया वाला जगह है, कोई प्रॉब्लम नहीं, पानी भी अच्छे मात्रा में पर्याप्त, मिनरल के भी कोई कमी नहीं है, क्लोरोप्लास्ट की भी कोई कमी नहीं है, क्लोरोफिल की भी कोई कमी नहीं है। बस कमी किस बात की है कि इन्वायरमेंट में वहां पे CO2 की अवेलेबिलिटी उतनी नहीं है। क्या बोला? इन्वायरमेंट में वहां पे CO2 की अवेलेबिलिटी नहीं है। सवाल, सवाल, डार्क रिएक्शन चलेगा कि नहीं चलेगा? फटाफट सभी लोग अपना माइक ऑन करके जवाब दें, माइक बंद कर ले।
लैग हो गया सर।
इतना लैग हो रहा है क्या? फिर से सवाल कर रहा हूं, CO2 नहीं है, हम्म, अभी भी लैग कर रहा है, बताओ।
अभी तो ठीक।
हाँ अब होगा तो बोलना। हाँ मुझे बताओ, CO2 दिन में नहीं है तो डार्क रिएक्शन चलेगा कि नहीं चलेगा? जल्दी से बोल के अपना माइक बंद कर लो। डार्क रिएक्शन चलेगा कि नहीं चलेगा?
नो सर।
नहीं चलेगा सर।
नहीं चलेगा।
बाकी जो लोग जिंदा है वो लोग जवाब देंगे, जो लोग जिंदा है उन वही जवाब देंगे। डेड बॉडी को मेरी तरफ से शुभकामनाएं, आपकी यात्रा सुखद हो। ठीक है, आप जहां जाना हाँ तो डार्क रिएक्शन नहीं चलेगा।
नहीं चलेगा डार्क रिएक्शन।
चलो दिन का समय है, डार्क रिएक्शन नहीं चलेगा। लाइट रिएक्शन चलेगा क्या चलेगा?
चलेगा।
हाँ ये चलेगा।
चलेगा सर।
लाइट रिएक्शन चलेगा, लाइट रिएक्शन चलेगा। चलो। <clears throat> गलत जवाब। अरे मैंने क्या बोला अभी तो आप कितने सारे में रियलाइज कराऊँगा कि आप गलत पढ़ गया। लाइट रिएक्शन नहीं चलेगा।
सर नहीं चलेगा।
हम्म।
सीओ टू की कमी है इस वजह से।
बढ़िया बढ़िया है कि कहीं पढ़ के नहीं आया है, कम से कम ऐसी सवालों का, ऐसे सवालों का सही जवाब दे दे रहा है, क्योंकि इसके दिमाग में पहले से कचरा भरा ही नहीं गया है। अब आपकी क्या प्रॉब्लम है, आप तो इधर उधर जाके मुँह मार लिए हो, जहाँ अनाज भी ढंग का नहीं मिला, मुँह भी जूठा हो गया। अब वो जूठा तो उल्टी तो करोगे ना, अच्छा है कि यहीं उल्टी कर लो, एग्जाम में करोगे तो गिना जाएगा। आप लोग जहाँ तहां मंडी मंडी में जाके मुँह मार लिए हो, आपको बता देगा लाइट रिएक्शन नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा उसका मैं कारण दे रहा हूँ। Photosynthesis is regulated by a feedback mechanism and this feedback mechanism exists between light reaction and dark reaction. उन भोट लोगों को पता ही नहीं है फीडबैक रिएक्शन क्या होता है, फीडबैक मैकेनिज्म क्या होता है। और मैं आपको बाकायदा कारण बता रहा हूँ क्यों नहीं चलेगा लाइट रिएक्शन। और वो क्या बोलेंगे, लाइट है तो बेटा लाइट तो चलता रहेगा, लाइट है तो लाइट रिएक्शन चलता रहेगा। फिर से वही बात कर रहा हूं ना मैं, केवल एक रिएक्शन चल ही नहीं सकता। पहली बात तो ये है, मतलब वाटर का ऑक्सीडेशन हो रहा है, CO2 का रिडक्शन नहीं हो रहा है, तब तो इसका मतलब आप फिर से वही बात कि दिन में आप NADPH2 को स्टोर करा रहे हो, है? फिर तो आप वहीं पहुँच गए, फिर तो आप वहीं पहुँच गए ना कि जब तक CO2 नहीं है तब तक NADPH2 बना बना के स्टोर कर लो, है? NADPH2 store ही नहीं होता। और सुन लो, और क्या सुनोगे? और एक बता रहा हूँ, फीडबैक मैकेनिज्म के बारे में चर्चा कर रहा हूँ। पहले तो इससे एक, एक क्या करना प्रूव कर दिया मैंने कि फोटोसिंथेसिस जब रेडॉक्स रिएक्शन है तो साइमल्टेनियस होता है ऑक्सीडेशन रिडक्शन। और कोई ये ना सोचे कि वाटर का ऑक्सीडेशन हुआ तो एनएडीपी का तो रिडक्शन हो ही गया, NADPH तो फिर स्टोर ही नहीं होगा। और बता रहा हूं सुनो, जब CO2 नहीं है तो डार्क रिएक्शन बंद है। डार्क रिएक्शन क्यों बंद है? उसका कारण है कि CO2 नहीं है। और थोड़े समय बाद लाइट रिएक्शन भी बंद हो जाएगा। उसका ये कारण है क्योंकि लाइट रिएक्शन चलने के लिए सब कुछ अवेलेबिलिटी है, सब कुछ अवेलेबल है, बस फीडबैक मैकेनिज्म उसको इनहिबिट कर देगा। क्यों इनहिबिट कर देगा? लाइट रिएक्शन का प्रोडक्ट NADPH2 की कंसंट्रेशन जब स्ट्रोमा के अंदर बढ़ने लगेगी तो वो बढ़ता हुआ कंसंट्रेशन NADPH2 खुद अपने सिंथेसिस को रोक लेगा। इसको बोलते हैं फीडबैक इनहिबिशन। और ऐसे नहीं होगा कि लाइट रिएक्शन चले और चलता रहे, झूठ पर आ रहे हैं वो लोग। फाड़ देना वो कॉपी आज ही जाके, जला देना वो कॉपी जिसमें लिखा हो कि दिन को लाइट रिएक्शन चलेगा अगर सेट नहीं तो। बकवास है।
अब समझ आया? तुम्हारा कैसा कैसा काटा गया है तुम्हें तो अभी एहसास होगा, रुको ना। और स्पेशली बोटनी में ज्यादा काटा गया तुम्हारा, ये हालत। अभी तो स्टार्ट हुआ, अभी तो देखो ना, अभी जो तुम्हारा वो वाला पार्ट जब आएगा ना, कौन सा, factors affecting rate of photosynthesis, तब तुम्हें लगेगा तुम्हारे पाँव के नीचे से जमीन खिसकने लगेगा कि तुम्हें तुम्हारा कितना बड़ा वाला काटा गया है, समझ रहे हो? तो ये है कंसेप्ट भाई साहब, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा मतलब नहीं चलेगा। कितनों को डाउट है इसमें? अभी भी किसी को लग रहा है क्या चलेगा? नहीं चलेगा। और भाई गलती आपकी तो है ही नहीं, पहली बात आपको तो जो सिखाया गया आप वो सीख लियो, आपकी तो कोई गलती नहीं है इसमें, उनकी गलती है। अगर उनको कंसेप्ट नहीं आता था तो उनको टीचर नहीं बनना था उनको, क्योंकि उन्होंने भविष्य खराब कर दिया आपका। भाई साहब दुख होता है सब सुन के कि भाई एटलीस्ट नहीं पढ़ाते ना, क्या दिक्कत था। मैं, मुझे पता है कि ये बच्चों के कॉपियों तक में लिखवाया गया है लाइट रिएक्शन चलेगा, कॉपी तक में लिखवा देते हैं, मतलब अपनी बेइज्जती करने का प्रूफ भी दे देते हैं, लो मेरी बेइज्जती करो, मुझे बेइज्जती अच्छी लगती है, प्रूफ तक दे देते हैं। और आपकी भी, आप मैंने भी जो इधर उधर मुंह जाके मारा होगा कहीं पे, उसके उस कॉपी में भी हो सकता है लिखा हुआ हो कि दिन को लाइट रिएक्शन चलेगा, तब मैं इस पे इतना एम्फेसिस दे रहा हूँ ना, ठीक है। चलिए, तो ये बात हुई क्या कि अगर दिन को CO2 की कमी हो गई तो लाइट डार्क रिएक्शन नहीं चलेगा, तो ये ना सोच लें कि लाइट रिएक्शन चलेगा, लाइट भी नहीं चलेगा, मतलब फोटोसिंथेसिस ही नहीं चलेगा, ठीक है। हाँ, पहले कौन रुकेगा? पहले डार्क रिएक्शन रुकेगा इमीडिएटली, और थोड़े समय के बाद लाइट रिएक्शन भी रुक जाएगा, नहीं चलेगा, ठीक है। चलिए, I think अब आपको समझ में आ गया होगा कि कहाँ Photosynthetic Apparatus है, प्रोकैरियोट और यूकैरियोट, ठीक है। अब रही बात कि जो मैं बार बार कह रहा हूँ फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, तो थोड़ा इस पे डिटेल चर्चा कर लें फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स पे। उससे पहले यहाँ, अच्छा एक बात और, एक बात और, मैंने क्या बोला, यूकैरियोट्स के अंदर ये क्लोरोप्लास्ट कहाँ मौजूद होता है? मीजोफिल सेल के अंदर। ये है मीजोफिल सेल, ये क्या है? Mesophyll cell. अब मीजोफिल सेल क्या होता है कुछ मत लेना मेरे को, नहीं पढ़ो लीफ का एनाटॉमी तो जाके एनाटॉमी का लेक्चर देखो, रिकॉर्डेड पढ़ा है। क्या होता है मीजोफिल सेल अतिक? कौन सा नेचर का होता है? Parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, meristem. Mesophyll cell क्या होता है?
अरे बहुत बताए थे, बताए थे कि अपर और लोअर एपिडर्मिस के बीच में लीफ की पूरी पैरेन्काइमेटस सेल जो लार्ज नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट को कंटेन करती है वो मीजोफिल सेल कहलाती है। डाइकोट के अंदर तो ऊपर ऊपर मीजोफिल सेल और नीचे नीचे पैलिसेड पैरेन्काइमा। मोनोकोट के अंदर पूरी की पूरी मीजोफिल सेल, ठीक है। तो मीजोफिल सेल के अंदर होता है क्लोरोप्लास्ट, और ये मीजोफिल सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट का अरेंजमेंट बड़ा खास प्रकार से होता है, और ये खास प्रकार का इसलिए होता है वो उसका एडेप्टेशन है। क्या कह रहा हूं, फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये खास प्रकार का इसलिए होता है वो उसका एडेप्टेशन है। कोई छां में उगता है, कोई खूब तेज वाले धूप में कोई प्लांट उगता है, कोई बिल्कुल ही छां में उगता है, कोई एवरेज टेम्परेचर वाले इलाके में ग्रो कर रहा है जहां पे टेम्परेचर, अ, सनलाइट बहुत, उम, एवरेज में पहुंच रहा है। तो अलग-अलग प्लांट का अपना अपना एडेप्टेशन है कि हम मीजोफिल सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट को कैसे अरेंज करेंगे। और इस एडेप्टेशन से रिलेटेड क्लोरोप्लास्ट के मीजोफिल सेल के अंदर अरेंजमेंट से रिलेटेड एनसीईआरटी ने कर दिया सवाल, और इसका जवाब कोई भी देते हैं नहीं, बढ़ जाते हैं डायरेक्ट आगे। मैं इसका जवाब दूंगा क्योंकि मैं इंतजार कर रहा हूं कि वो सवाल डायरेक्टली नीट में उठ के किस दिन आ जाए, और आएगा एक दिन, एक दिन आएगा। आ जाओ, वो सवाल ये है, सवाल क्या है सुनना ध्यान से। यह है मीजोफिल सेल। अब आपको पता है मीजोफिल सेल जनरली मैंने वहां पर भी आपको बताया था कि इस टाइप का होता है, ठीक है। एक इधर बना है, दो कंडीशन बता रहा हूं, एक इधर एक इधर। अब मुझे बताओ, थोड़ा सा नीचे करके बनाते हैं, रुक जाओ एक मिनट। ये मीजोफिल सेल है, कोई दिक्कत, कोई आपत्ति? दो अलग अलग मीजोफिल सेल में बनाया हूं अलग अलग कंडीशन को दिखाने के लिए। और ये है आपका सनलाइट। सनलाइट तो खैर सनलाइट है, ऊपर से गिर रहा है गिर रहा है भाई, सनलाइट तो सनलाइट है, सनलाइट कभी ऐसे भी जाती है क्या? अरे पागल हो क्या, ऊपर से आ रही है सनलाइट, ठीक है। ये क्या हो गया, हम्म, सनलाइट तो सनलाइट है, ये सनलाइट है, ठीक है। और ये क्या है, अब मुझे बताओ ये क्या है? ये, ये है मीजोफिल सेल की दीवार। ये क्या है? Wall of mesophyll cell, wall of mesophyll cell लिख दूं, एमसी मतलब mesophyll cell, wall of, wall of mesophyll cell. तो बोलोगे सर दीवार तो ये भी है, हाँ बिल्कुल है, लेकिन भैया मेजर तो यही है ना दीवार। भाई सेल का शेप ही ऐसा है ना, बातों को समझा करो, सेल का शेप ही ऐसा है ना, तो दीवार तो मेजर वही है ना मीजोफिल सेल की। चलो इसमें कोई आपत्ति नहीं है। अब ये मीजोफिल सेल है भैया, ये लीफ नहीं बनाया गया पूरा, एक मीजोफिल सेल को बनाया गया है। अब उसके अंदर क्या है, आपको पता है कि उसके अंदर क्या है, क्लोरोप्लास्ट। अब क्लोरोप्लास्ट होता तो है डबल मेम्ब्रेन बाउंड, लेकिन मैं इतना बेरोजगार हूं नहीं कि यहाँ पे डबल मेम्ब्रेन बाउंड मैं बनाऊंगा बार बार, वो आप समझ लेना कि वो डबल मेम्ब्रेन बाउंड ही होता है, ठीक है। मैं देखो क्या कर रहा हूँ, एक क्लोरोप्लास्ट बनाया, ये देखो।
एक क्लोरोप्लास्ट बनाया, दूसरा क्लोरोप्लास्ट बनाया, देख रहे हो? ये सब क्या क्लोरोप्लास्ट है। अब आप देखो यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट का अरेंजमेंट कैसा है। जिस समय सवाल करूँगा वो देखना और फिर मुझे बताना। वो बचपन में आता था ना कि <clears throat> अंतर ढूंढिए, नहीं आता था कि चित्र में अंतर ढूंढिए, आता था दस अंतर ढूंढे, दस अंतर ढूंढे। पेपर हम लोग लेते ही थे इसलिए कि वो दस अंतर वाला आदमी मिलेगा, शनिवार को आता था, याद है? तो वही है, दो डायग्राम है यहाँ पे, अंतर ढूंढना, इस दोनों डायग्राम में क्या अंतर है और उसी अंतर से सवाल बना है। चलो चलो, तो अब मुझे बताओ टेक्निकल डिफरेंस। जब बच्चा में तो क्या न्यूज़पेपर लेके क्या करते थे, कहते थे देखो इधर राम के मुँह में चॉकलेट है, उधर सीता के मुँह में चॉकलेट नहीं है, उसके मुँह में आइसक्रीम है। यहाँ ऐसा डिफरेंस नहीं ढूंढना है, टेक्निकल डिफरेंस बताना है। तो मुझे बताइए कि दो डायग्राम है आपके सामने, इस दोनों में टेक्निकल डिफरेंस क्या है, कोई बता सकता है? ये सब हरा हरा क्या है, क्लोरोप्लास्ट है। हाँ,
ये सर फर्स्ट फर्स्ट
एक में
एक एक करके, एक एक करके, लेडीज फर्स्ट।
में सर
हाँ बोलो, हाँ फर्स्ट फर्स्ट कर रही है, हाँ लेडीज फर्स्ट बोलो, हाँ बोलो,
सर फर्स्ट वाले में लॉन्गिट्यू ट्रांसवर्स होगा सर और सेकंड वाले में लॉन्गिट्यूडनल अरेंजमेंट।
क्या क्या फिर से बोलना नहीं समझे,
सर फर्स्ट वाले में लॉन्गिट्यूडनल अरेंजमेंट
किस चीज का?
क्लोरोप्लास्ट का सर.
अच्छा, और इसमें फर्स्ट वाले में लॉन्गिट्यूडनल और इसमें आ, आ, अच्छा अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है, अच्छा इसी बात को दूसरे तरीके से कौन बोल सकता है, इसी बात को दूसरे तरीके से कौन बोल सकता है बताओ।
नो सर ट्रांसवर्स फर्स्ट वाले में सर ट्रांसवर्स अरेंजमेंट, सेकंड वाले में सर लॉन्गिट्यूड।
हम्म हम्म बोलो बोलो सृष्टि।
सर फर्स्ट वाले में फर्स्ट वाले में हॉरिजॉन्टली क्लोरोप्लास्ट क्लोरोप्लास्ट अरेंज है और सेकंड वाले में लॉन्ग।
हाँ अच्छा चलो ठीक है, ठीक है, चलो ठीक है। इसी बात को तीसरे तरीके से कौन बोल सकता है?
सर पहले वाले में क्लोरोप्लास्ट जो है वो सनलाइट के परपेंडिकुलर मैनर में अरेंज है और दूसरे वाले में पैरेलल।
बहुत बढ़िया। हम्म और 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 बोलो। हाँ इसी में और एक बात ऐड करो, ये परपेंडिकुलर वाले में, जैसे अभी आपने बहुत बढ़िया कहा कि यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट सनलाइट के परपेंडिकुलर है, तो मीजोफिल सेल के क्या है, पैरेलल या परपेंडिकुलर?
उसके भी परपेंडिकुलर ही है,
मीजोफिल सेल के दीवार के कह रहा हूँ मैं,
दीवार के पैरेलल।
पैरेलल है, यानी कि यहाँ पर ये क्लोरोप्लास्ट और ये दीवार आपस में पैरेलल है, और ये क्लोरोप्लास्ट और ये सनलाइट आपस में परपेंडिकुलर है।
रिवा, इसका इधर बताओ, इधर उसी तर्ज पे इधर बताओ। हाँ,
लाइट का पैरेलल है और
लाइट और क्लोरोप्लास्ट पैरेलल है और क्लोरोप्लास्ट और दीवार परपेंडिकुलर है। अब इस बात को सोच के दिमाग लगा के कौन बताना चाहेगा कि आपके सामने ए और बी लिख दिया हूं मैं कि ए और बी में कौन हाई टेम्परेचर जोन में ग्रो करता होगा, हाई सनलाइट वाले इंटेंसिटी वाले इलाके में ग्रो करता होगा, और कौन लो इंटेंसिटी वाले इलाके में ग्रो करता होगा। दिमाग लगा के बताना, समय ले लो लेकिन जवाब सटीक दो, समय ले लो जवाब सटीक दो।
ए ए हाई इंटेंसिटी में।
अच्छा, और बी लो में, चलो ठीक है। आपके क्लास में सबसे कम उम्र की बच्ची है, सबसे पहले और सबसे सही जवाब दिया है। इसका एक्सप्लेनेशन कौन देगा? जवाब इसका सही है।
सर हम देंगे सर।
हाँ हाँ, ए कम वाले में होगा, ए ज्यादा वाले में और बी कम वाले में।
सर सरफेस एरिया ए ए ज्यादा है।
हाँ हाँ ठीक है, और इसका एक्सप्लेनेशन चाहिए।
सर सरफेस एरिया ज्यादा।
अच्छा ठीक है, किसका सरफेस एरिया, किसका, किसका सरफेस एरिया किस चीज का सरफेस एरिया ज्यादा है ये पूछ रहा हूँ।
सर सरफेस एरिया ज्यादा है सनलाइट। ए का, ए का, ए। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट।
क्लोरोप्लास्ट का। तो सही जवाब है इसका भी। तो अब क्या है कि यहाँ पे सरफेस एरिया ज्यादा है, तो सरफेस एरिया ज्यादा होने से क्या हो गया, यहाँ पे नंबर ऑफ फोटोसिंथेटिक पिगमेंट ज्यादा है, तो नंबर ऑफ फोटोसिंथेटिक पिगमेंट ज्यादा है तो जितने भी सनलाइट आ रहे हैं सभी एब्जॉर्ब किए जाएंगे। तो एक्चुअल में ये ऐसा प्लांट है, ये एक, एक मिनट रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ। बच्चा को सिंपैथी देने के चक्कर में इसका हम गलत आंसर को भी सही बता दिए, उसका जवाब गलत है, सूची का जवाब गलत है, जवाब इसका उल्टा है। हम्म, अब बताओ इसका कोई एक्सप्लेनेशन बताओ, एक्सप्लेनेशन में पकड़ा गया, उसका जवाब गलत है। हाँ ए, हम्म, हम्म, बोलो।
सर बी वाला जो है हाई टेम्परेचर में ग्रो करेगा सर, क्योंकि वो सनलाइट के पैरेलल है और वहाँ पे ट्रांसपिरेशन का रेट स्लो होगा।
हम्म, अब ये सही जवाब है। ठीक है सुनो, <clears throat> ए उगेगा ऐसे इलाके में जहां टेम्परेचर कम है और बी उगेगा ऐसे इलाके में जहां टेम्परेचर ज्यादा है। ये एडेप्टेशन है, समझा रहा हूं मैं फिर से। इस वाले इलाके में और उस वाले इलाके में यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, यहाँ के मैं कह रहा हूँ सर यहाँ पे टेम्परेचर कम है और यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। तो जहां पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है तो समझना अगर वहां पे बहुत ज्यादा फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होगा तो पता है क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा लाइट का एब्जॉर्प्शन होगा, क्लोरोफिल पिगमेंट जल जाएगा, उसको बोलते हैं सोलराइजेशन, बर्न हो जाएगा पिगमेंट और उससे पूरा क्लोरोप्लास्ट बर्न हो सकता है, सेल का डेथ भी हो सकता है। और सुन लो, तो ए वाले, ए, बी वाले इलाके में टेम्परेचर ज़्यादा है तो प्लांट इस चीज़ से बचने के लिए क्या किया है, अपने लीफ में लिया एडेप्टेशन और अपने क्लोरोप्लास्ट को कर लिया सनलाइट के पैरेलल। तो अब क्या होगा, सरफेस एरिया कम हो गया। देखो इतना ही को पिगमेंट सनलाइट के टच में आ रहा है, और यहाँ देखो ज़्यादा टच में आ रहा है, तो यहाँ तो टेम्परेचर कम है ना, तो अगर ज़्यादा टच में भी आ रहा है नो प्रॉब्लम। तो वहाँ पर बी वाले इलाके में टेम्परेचर ज़्यादा है, इसीलिए वहाँ के प्लांट ने अपने लीफ के जो क्लोरोप्लास्ट हैं उसको अपने मीजोफिल सेल के परपेंडिकुलर, that means sunlight के पैरेलल कर लिया, to prevent the pigment from solarization by sunlight. अब बी में, ए, ए में आ जाओ। ए ऐसी जगह वाले प्लांट के लीफ हैं जो प्लांट उगते हैं कम टेम्परेचर में, और चूँकि वो कम टेम्परेचर वाले जोन में उगते हैं तो उसको जितना को सनलाइट पहुँच रहा है उतना ही को एब्जॉर्ब करके काम चलाना है। तो अपने, उसने अपने लाइट एब्जॉर्बिंग पिगमेंट के सरफेस एरिया को बढ़ा लिया। कैसे? तो उन्होंने क्लोरोप्लास्ट को वॉल के, अपने वॉल के पैरेलल और सनलाइट के परपेंडिकुलर कर लिया। कितनों को एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया? हाथ खड़ा करो। हाँ, कितनों को एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया? किसी को कदे कदे पूछ लो। हम्म,
सर लास्ट में क्या बोले सर, लैग हो गया।
लैग हुआ था क्या? ए वाले इलाके में, ए वाले इलाके में टेम्परेचर कम है, और अगर टेम्परेचर कम है तो वहाँ पे जितना को उसके पास टेम्परेचर है उतना ही को एब्जॉर्ब करके काम चलाना है। तो इसके लिए जो भी टेम्परेचर आ रहा है उसको बर्बाद नहीं जाने दे, सबको एब्जॉर्ब कर ले। इसके लिए वो अपने एब्जॉर्प्शन वाले जो पिगमेंट हैं जो क्लोरोप्लास्ट में है, इसके लिए उसने क्या किया, अपने क्लोरोप्लास्ट को वॉल के पैरेलल यानी कि टेम्परेचर के परपेंडिकुलर रखा, सनलाइट के परपेंडिकुलर रखा। यूँ बोलो ये टेम्परेचर नहीं है, सनलाइट की इंटेंसिटी कर लो, बात बराबर है, उसका परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर रखा ताकि हम सरफेस एरिया पहले से बढ़ा के रखेंगे तो जितना भी लाइट आ रहा है बर्बाद ना हो, सब के सब आके एब्जॉर्ब हो जाए। इस वजह से उसने अपने एडेप्टेशन के नाम पर क्लोरोप्लास्ट को वॉल के पैरेलल और सनलाइट का परपेंडिकुलर रखा। हाँ, अब बोलो, अभी भी अगर किसी को कोई डाउट है तो पूछ लो। हम्म, सृष्टि को डाउट है?
नो।
और कि, आ, किसी को कोई डाउट है? अतीक,
नो सर।
ये देखो <coughs> देखा है, लो लाइट इंटेंसिटी वाले इलाके में और ये हाई लाइट इंटेंसिटी वाले इलाके में, ठीक है। ये पूरी बात आप यहाँ तक पढ़ लो, कहाँ तक तो बता रहा हूँ, यहाँ तक, हम्म, यहाँ तक पढ़ो।
यहाँ तक पढ़ लो, ठीक है। अगर किसी को कोई डाउट है तो अभी बोल लो। Abhishek,
No sir.
Atiq, Rajeshwari, Riva, Vivek,
No sir.
No sir.
हम्म, Riva तुम क्लास में रहते हो कि नहीं रहते हो या सो रहे होते हो?
सर बोले तो नो सर।
कितने, कितने लोगों ने सुना है इसका आवाज? नहीं सुने तब तो तुम्हें टोका गया। चलिए आइए, मिलिए अगले मीटिंग में।